सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi YouTube channel को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा जल्द ही बॉलीवुड में फिर से एंट्री करने जा रही है। वह लंबे समय से हॉलीवुड में काम कर रही है। वह सलमान खान के साथ फिल्म भारत में नजर आएंगी। कहा जा रहा है कि फिल्म में प्रियंका का पांच अलग-अलग किरदार होगा। वह फिल्म में 26 साल से 60 साल का किरदार निभाती नजर आएंगी। इन सभी किरदार को वीएफएक्स के जरिए पूरा किया जाएगा। वहीं प्रियंका ने इसे लेकर खुशी जाहिर की है। गौरतलब है कि पहले ऐसी खबरें थी कि सलमान खान की फिल्म भारत के लिए प्रियंका चोपड़ा ने भारी भरकम फीस ली है, लेकिन अब एक खबर ने इसे गलत बताया है। लेकिन अब एक अखबार ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि प्रियंका ने खुद इस फिल्म को फ्री में करने का ऑफर दिया है, क्योंकि इस फिल्म को उनके दोस्त अली अब्बास जफर डायरेक्ट कर रहे हैं। जहां तक उन खबरों का सवाल है जिसमें कहा गया है कि प्रियंका ने इस फिल्म के लिए 12 करोड़ रुपए दिए हैं, वे गलत है। वहीं प्रियंका चोपड़ा इन दिनों अपने कथित बॉयफ्रेंड निक जोनस को लेकर काफी चर्चा में है। इस बीच वे बीती रात मुकेश अंबानी के बेटे आकाश अंबानी और श्लोका मेहता की मेहंदी सेरेमनी में भी पहुंची। प्रियंका ने इस मौके पर सफेद कलर की साड़ी पहन रखी थी। साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया पर आकाश और श्लोका को बधाई दी है। उन्होंने लिखा, बहुत शानदार सेरेमनी थी, मेहंदी है रचने वाली, दोनों को प्यार, प्री वेडिंग पार्टी। वहीं एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा को फिल्म भारत के बाद बॉलीवुड में दूसरी फिल्म मिल गई है। जानकारी के अनुसार प्रियंका फिल्म मेकर सोनाली बोस की फिल्म में नजर आने वाली है। फिल्म आयशा चौधरी की जिंदगी और उनकी किताब में लिटिल एम्पीफानियस पर आधारित है। इस फिल्म में फरहान अख्तर भी मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। इस फिल्म में प्रियंका एक मां का किरदार निभाती नजर आएंगी। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।